हेलो स्टुटें, गूड मॉर्निंग तु अल अफ्यू, बेट अपा ASP.NET दियां टाइप्स कर लिया सिगे, उस्तो अग्या आपा कॉमल लेंग्यूस रॉन्टाइम इको तो अडी ब्रांचा उदे बार या पडिस्कस कर दिया जा, कैन्दी कॉमल लेंग्यूस रॉन्टाइम अपने प्रोग्राम नू बना रहे हुन्या, मतलव कोई भी अप्लिकेशन कर रहे हुन्या, बेटा उदो सेवा प्रवाइड कारदा, मतलव ओ देरी काम मालेड़ा, अप्लिकेशन दित्ता जाता, ता CLR लोकेट, लोड एड एड अग्जिकुट अवर प्रोग्राम, एक ही क प्रोग्राम लिखेया जानदा, फिर उनु कंपाइल, कनवर्ट किता जानदा, कारी विच बेटा, नेटीव कोड देविच, ता एग्जिकुट अनु मनेज करदा, उस कोड नु, एनफोर्स स्क्यूटी अन टाइप सेफटी, फिर ओ इनफोर्स करोगे विच, स्क्यूटी लगी होँ भी ताइप किस ताइप दिया, एंद प्रोवाइड दा थ्रेट स्पोट अन और यूस्पल सर्विस, ते हो और भी ज़निया सर्विस अप प्रोवाइड करवान दा, दा कोड दैट रण वीदन दा CLR is कोल्ड मनेज़ जेडे CLR थे नाल कोड रान किते जान देने उन्हों अपा मनेज़ कोड बोल देया जेडे आपा आउटसाइड CLR थे कोड अपा रंकर दे उन्हों की बोन दे आपा आण मनेज़ जोड़े हे दोनु एक दूजे नाल मिलके कम कर देने ता डाट इस कॉल दे इन्हों बोल दें इंटल ऑपरेट अबेल्टी ठीक है कंपनेंट अप्लिकेशन लेडियां पर डॉटनेट नियां चला नियां था कंपनेंट अप्लिकेशन प्रवाइड एक्सेंशन मनेजर कॉमन डिबगर अधर सिस्टम सर्विस साच आज बे अधरी नियुक्त अधरी इस कंपनेंट निकली यह फिर्स्ट क्लास्ट के देदा की का मैं वाटा रं टाइम ते लोडिंग करता स्टोर करता क्लासेजन मैंसाल मैंक्रोसफ्ट जो वी अपने इंट्र इमेडिये लांगिवसा ठीक है वन्नों नेटीव कोड देशन दीशन द कर लेंदा जो कोई एक्स्ट्र अपर वेरिबल एड़ी कर लें तो उन्हीं मैंम्री एडिये हैं अलोकेट कर देंदा स्क्यूटी इंचन इटिन फोर्सस क्यूटी रैसिटिकेशन स्क्यूटी लगांदा ओधियों कि जो भी आपासवर्ड बगार अपलाई करना चोनी है टा अपने कोले मैंनेजर इट प्रवाइड मेंगानेशन टू हैंडल दा जो भी आपा चीज अप्चेशन हों दिया ने अचानका आजन जी कोई भी चीज ओनान हैंडल कर दा डिबाग एंजन इट अलाव अस तो डिबाग दा डिफेंट काइंड ओफ अप्लिकेशन अलागला स अप्लिकेशन टाइप प्रवाइड कर वांदा बिजिन आप्लिकेशन जो आप रण करना चोले कॉमल लेंगिज रां टाइम जैडा बेस क्लास लाइबरेरी स्पोर्टिंगा जीरिविच आपा किया थ्रेड स्पोर्ट ठीक है जी ताइप चैकर हो गया एक्जिकिशन होगी स्क्योटी इंजिन होगे डिबाग हो गया आईल कोड होगे कार्विच क्लेक्टर हो गया क्लास लोटर हो गया इसारे अपर पहले डिस्कस कार ले दे कॉंपोनेंट यह तो बाद आप देख दिया भी ओक काम किमे कर दिया तो फर्स्ट आपकी कर देपहला सुप्तों दिवारा ही पाइल किते हैं तो फोग्रम लिख आता मतलब किता चैनला है फिर की कार देया आफ्टर कंपालेशन ई इंटर इमिडियेट लैंग्यूज ते ही चेंज कर दने सिन्वेच जिनों इंटर इमिडियेट लैंग्यूज चिला झाला है चयन्क उटरों आप बोल यह Microsoft आपने को लिए इंट्रीमिडेट लेंग्विजा देडि माइक्रोसॉफ्ट इंट्रीमिडेट लेंग्विजा कोड कंटेन सीपी जो इंडिपेंडेंट सेट आफ इंस्थुक्शन मतले सीपी जो इंस्थुक्शन नहीं कर दी वीचिश्च्राइब हाव तो लोड इनिश इनिश्च्ट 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 तेना र्कॉयड भी एक्जिक्टिशन राउन आप पानु किस किस टाइप दी रेफरेंस अड्रेस दी जरूरता ओ इन्फर्मेशन लाज़ेडी ओ हुं धिया मैटा डाटा दी विच मैटा डाटा की हुंदा डाटा बाउट डाटा जेडें मैटा डाटा दी लोकेट हुंदे वो पोर्टेवल एक्जिक्टिवल फाइल हुं धिया मतलब किया वी इसली एक जगा तो आप दूजी जगा दे जाके उन्हों चला सकते है मतलब जी एपा प्रोग्रम एक पीसी ते बनाया था पहुंद दूजी दे विचे रन कर सकते हैं ठीक है वें दिस पोर्टेवल एक् पास टू दा आयल इंडरिमिडेट लेंगिज नो पास किता है जाना ओकादरी चे कनवर्ट कर देवाटा नेटिव कोड देविचे पाज़िए आयल ला बिज़ों नेटिव कोड कंपाइलर कंपाइलर कंटें कार दा जास्ट एंटां ता कंपाइलर पार दिफरेंट पीसी एंड कंपाइल आयल कोड इंटु नेटिव इंस्ट्रक्शन सेट और मशीन कोड मशीन कोड देविच नो कॉनवर्ट कार दा जैडा आयल अपने को ले दिता वाट नेटिव कोड कंपाइलेशन और क्वाइट टू डू ओली वान सिर्फ एक कवरी पूरी किती जाने आफ्ट थे दो आथ अटिव सब्सक्राइब मशीन कोड देविक्स कड्या घंडक्र नंबर और ताइम कोड आफ टाइम ऑल ओंड कई निंवी में अपने को लेक सब्सक्राइब कोई उन प्रोग्राम आप जी में आपके लिए और डाटनक्रा जैसानने जैसार टेस्भ लिख लिख ठीके फेर किया दिविच चे-स इशार पादा सी शार दा कंपाइलरा ओनु अनु कनवर्ड करूगा का दे विच MIS कोड दे विच ते मैटाडाटा ओद वारी इन्फर्मेशन फेरो कि वह जटन कंपाइलर दी वर्तों करके वह कादे भी चला जुगा बटा नेटिव कोड दे वीचि जुजा जड़ा करूगा अगे जड़ी सर्विस प्रवाइड किते हैं यह द्वारा जिमी अपने बोले आ गया जड़ी सी यह लारा प्रवाइड रॉन्टाइम इन्व टाइप सेप्ट दी नवार्जन ओफ मिस तुदा नेटीव कोड हो यह दा लोड कार दा इंस्ट्रक्शन लू एक्जिक्ट कारदा क्रीटेशन कारदा जा मनेज कारदा मैट डाटा नू इंसर्ट करनी स्क्यूटी चक चेक करदा क्रॉस लैंग जूस एक्स्पेक्शिशन च टाइप सिस्टम जडी कॉमन टाइप सिस्टम हुन दिया न एदिविच की हुन दा टाइप इंद डाटनेट फ्रेमवर्क आरदा बेस ओन विच डाटनेट अप्लिकेशन कंपोनेंट एंड कंट्रोल अर बुलिट भी जित्थो आप अपा अप्लिकेशन कोई कंपोनेंट थ बगयरा बनाएं जान दिया ने कॉमन टाइप जड़ा सिस्टम उन्दा इंड डॉटनेट फ्रेमवर्क डिफांड हाउ टाइप्स आर गोइंग तू बीटे क्लियार ओधी टाइप आप किमें डेकलियर कर सकते हैं यूज़ एंड मनेज़ इन रॉन टाइम तेपा किमें मनेज कर देने विजिवल तो अधर टाइप साच प्राबली का जा प्राइप शो कर दें विप्लिक तूरते सारे देख सागे जा नहीं इन अधर वार्ड इस दाइसरी डाटाइप वैल्यू अब्जेक्ट टाइप विच यू नीद तो डेल्प अप्लिकेशन इन डिफें डिफें नतलव के विजिल विजिशिक तो यह सटेंग यूज कर दे ओ जिए या पशी शार्प जास वियू उज से प्लस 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 टी यूज कर सकते हैं ठीक हां जिमें एनने एग्जांपल दिती है एफ वर एग्जांपल एप्स आप्लेवल अट इस एडप इंट तरह लें जा तेका देहार .NET framework you have single class called system.int32 interpret these variables बेटा देखो एदिविच दस्याभी जे आप शी शार्प चिछ उसकार तो डॉट ले इंटर्नल शो हो जन दिया जेकार आप विजोल बेसिक च लिख देयां तीजर पूरा करना वन्दा जे आप .NET framework देखिए जिनों पर काल्ड system.int32 देवेच आप इंटर्पेट कर देयां कैंदे कुछ का आपने को फंक्शन परफॉर्म किते यांदे CTS दे द्वारा आप्टोमेटिकली अडेप्ट कर लेंदे इसल्फ आपने आप फ्रेमबर्क देट अनेबल इंटिग्रेशन ओफ मल्टिपल लंग्यूस ताइप सेफ्टी एंड हाइप परफॉर्मस हों दिया कोड दी एक्जिकेशन दी प्रवाइट कर दा अप्जेक्ट ओरिंटेड لज होगता है को थी खुड क्रेंबर्याइट के एक जा डेप्योग लेंग लंगेज में दी एक heavier है कोड़ेशन दी और एकुरल फाइप लोगेशन दी एक टेटिएट दी एकन प्रेहिवार्न दी एकल सेटिकली बाइप लिएवों बाय वन दीचें दी एकषी टिर्गल इंबेंग दीशने टाइप इंफरमेशन विजो वी डाटा वारे इंफरमेशन उने वो सारी चीज़ नो की कार दिया है कोमन एक्जिशन एवरिमेंट प्रवाइड कर वाँ दिया है the language integration is a fantastic goal of course but the truth of the matter is that programming languages are very different from one another but the truth of the matter is that programming languages are very different from one another for example some languages like feature commonly used in other languages case sensitive language case sensitive language case sensitive because we have a big problem meaning is that small is the core and there are some identifiers which have no value sign which means the plus or minus use operator overloading method that is the variable number of parameters which are used okay, the next one is the same thing which is shown in the figure देविच जेड़ी CLS और शीशार्प चभी जूज हुन दिया बीवीच भी हुन दिया फॉर्टर मतलब सारे ने विच किया गिये हैं कौमन दखाई हो या ता ऐसा फिगर एक पॉइंट गया शोदा CLR CTS ऑफेर ब्रॉडली इंक्लूजिव सेट ओफ फीचर जेमें साम लैंग दिया यूज किता यंदा गा ओ देविच जेड़ी CLR ओ सारें दी की हुन दिया गी संजी हुन दिया मतलब सारें चीह यह यूज कर साथ एक लैंग्यूज दी रिटनिंग कोड़ा पा दूज्य दे विच भी यूज जेड़ा कर सकते हैं ता मोस्ट अधर लैंग्यूज साच यह जाच आज चीह शार्प बीबी फार टनोगी एक्षपोजा साबसेट सारी CLR CTS ना सब मतलब साबसेट ही ने जाए सारी दी डिफाइन कर दे मिनिमम सेट फीचर भीच अवल लैंग्यूज मस्ट स्पोर्ड जीनो सारी लैंग्यूज ही की कारदंगा ने स्पोर्ड कर दि अगेडी.net अप्लिकेशन आ यूजिं कमांड लाइन कंपाइलर एंड विजिल स्टुड अपने श्लेक्र जिविच कर आए